आँखों की जो पलकें होती है उनका तो यूज़ सभी को पता है कि बाहर से जो धूल मिट्टी के कण आते हैं उनसे हमारी आँखों को बचाती है। लेकिन क्या ये आँखों के ऊपर जो आईब्रोज होती है, क्या इनका यूज़ पता है? लोग समझते हैं कि ये तो एक फैशन के तौर पर है, इनका शरीर में कुछ भी यूज़ नहीं है, इनका ना होने पर शरीर पर कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, इनका भी शरीर में बहुत ज़्यादा यूज़ है, लेकिन लोगों को नहीं मालूम है। इनकी शेप इस प्रकार की होती है, यानी जब बारिश होती है तो बारिश का जब पानी आता है तो सर से होता हुआ वो इनके कारण वो साइड से नीचे गिर जाता है। बारिश का पानी के कारण ही आंखों में नहीं जा पाता, इसलिए हम क्लियरली दूर तक किसी भी चीज़ को देख सकते हैं, चाहे बारिश में भी चीज़ें क्लियर दिखाई देती है। और इसे दूसरा यूज ये भी, जब हमारे शरीर में पसीना आता है तो उस पसीने को भी ये जो आईब्रोज होती है ये आंखों में जाने से रोकती है, क्योंकि ये आईब्रो उस पसीने को साइड से निकाल देती है। क्योंकि अगर वो मान लो पसीना यदि आंख में चला गया, क्योंकि पसीने में एन ए सी एल होता है, नमक होता है, और यदि नमक आंख में चला जाता है तो समझ सकते हो आंखों में कितनी दिक्कत आएगी। इसलिए आईब्रोज का यूज क्या होता है कि बारिश का पानी होता है या किसी पसीना आता है तो उनको आंखों में जाने से रोकता है। तो आईब्रोज का ये इम्पोर्टेंट काम है, लेकिन लोगों को मालूम ही नहीं है। लोग समझते हैं ये इसका होना या ना होना शरीर में कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इसका जो मेन रीज़न था वो मैंने बता दिया।